ओम शांति। मुरली का सार है मीठे बच्चे, दिन में शरीर निर्वाह अर्थ कर्म करो, रात में बैठ ज्ञान का सिमरण करो, बाप को याद करो, बुद्धि में स्वदर्शन चक्र फिराओ तो नशा चढ़ेगा। मीठे बच्चे, दिन में शरीर निर्वाह अर्थ कर्म करो, रात में बैठ ज्ञान का सिमरण करो, बाप को याद करो। देखिए बाबा कितना सहज कहता है ज्ञान को। बाबा ने नौकरी धंधा कुछ छोड़ने के लिए नहीं कहा, बल्कि उसे करो। उससे जब फ्री हो जाओ तो बाबा की याद में बैठो, विचार सागर मंथन करो। तो बाबा ने जीवन को भी मैनेज करके दिया है कि भले दिन भर में काम धंधा करो, पैसे कमाओ, धन कमाओ, पेट परिवार चलाओ, तुम खुशहाल रहो, पर जब काम धंधा पूरा हो जाए तो बाबा के विचार करो, बाबा की याद करो, विचार सागर मंथन में रहो। बल्कि अभी भी क्या हो रहा है, काम धंधा पूरा होने के बावजूद आठ दस घंटा हमने काम किया, उसके बाद भी हम उसी के विचारों में रहते हैं, काम धंधे के। उससे होता क्या है, बाबा भूल जाता है। बाबा भूल गया तो फिर दुख आना शुरू हो जाता है। इसलिए ये भी संभालो मना परिवार, और वो भी संभालो मना परमार्थ, मना बाबा की याद। बुद्धि में स्वदर्शन चक्र फिराओ तो नशा चढ़ेगा। चेक कीजिए, सारे दिन भर में हम हमारे पांच स्वरूपों को कितनी बार याद करते हैं। मैं फलाना हूं, फलानी हूं, इसके अलावा मैं निराकार हूं, आत्मा, सतयुगी देवता हूं, पूज्य स्वरूप हूं, ब्राह्मण हूं, फरिश्ता हूं, कितना याद करते हैं।
कभी कभी तो एक स्वरूप भी नहीं याद करते एक दिन में, ऐसे भी दिन हमारे जाते हैं। माना जो हम थे, जो है और जो होने वाले हैं, उन स्वरूपों को याद नहीं करते सारे दिन भर में। बस यही याद रहता है मैं फलाना फलानी हूं। तो इससे होगा क्या? नुकसान ही। और उन स्वरूपों को याद करते हैं तो फायदा ही होने वाला है। इसलिए स्वदर्शन चक्र फिराएंगे तो नशा चढ़ेगा। अगर नशा नहीं चढ़ रहा है तो स्वदर्शन चक्र, बाबा की याद, विचार सागर मंथन, इसमें कोई कमी है। कहते हैं ज्ञान जैसी शराब नहीं है, क्योंकि इस शराब का नशा ऐसा है जो उतारने से भी उतरता नहीं। इसके लिए कोई उपाय नहीं है उतारने का, तो नशा चढ़ाना चाहिए। प्रश्न है, माया किन बच्चों को याद में बैठने ही नहीं देती है? उत्तर है, जिनकी बुद्धि किसी न किसी में फंसी हुई रहती है, जिनकी बुद्धि को ताला लगा हुआ है, पढ़ाई अच्छी रीति नहीं पढ़ते हैं, माया उन्हें याद में बैठने नहीं देती। इसका दूसरा अर्थ निकलता है, अगर हम याद में नहीं बैठ सकते, बाबा कहते हैं कि जिनकी बुद्धि किसी में फंसी हुई है उनको माया याद करने नहीं देती। और अगर हम याद में नहीं बैठ सकते, बाबा को याद नहीं कर सकते, माना हमारी बुद्धि कहीं ना कहीं फंसी हुई है, ये सिद्ध हो जाता है। तो बाबा को क्यों नहीं याद कर पा रहे हैं? क्योंकि बुद्धि फंसी हुई है। अनायास किसी भी प्रयास के बिना अब अगर किसी बात को, किसी व्यक्ति को, किसी स्थान को, किसी पदार्थ को याद कर रहे हो बिना मेहनत के, माना आपकी बुद्धि वहां अटकी हुई है। इसी प्रकार बाबा में बुद्धि अटकी रहे, बिना मेहनत की बाबा की याद रहे। ट्रांसलाइट के सामने, बाबा के चित्र के सामने आने के बाद बाबा की याद आए तो बुद्धि को जहां फंसी हुई है वहां से निकाल के यहां लाना पड़ता है। इतनी मेहनत कर रहे हैं। बल्कि बाबा ऐसी चीज है जिसकी याद बिना मेहनत के रहनी चाहिए, बिना मेहनत के। तो सारे दिन भर में हम चेक कर सकते हैं कि हमारी बुद्धि कहाँ कहाँ जाती है बिना मेहनत के। कपड़ों में जाती है, खाने पीने में जाती है, घूमने फिरने में जाती है, कोई और बातें हैं जिनमें जाती है, जो लौकिक बातें हैं, इस दुनिया की बातें हैं, बिना मेहनत के जा रही है, नौकरी धंधे में जा रही है। चेक कीजिए। मना हमने हमारे जीवन में बाबा से ज्यादा प्रायोरिटी उस चीज को दी है, इसलिए बिना मेहनत के बुद्धि वहां जा रही है। ये उसका अर्थ है। वह मन मना भव रह नहीं सकते, फिर सर्विस के लिए भी उनकी बुद्धि चलती नहीं। श्रीमत पर न चलने के कारण नाम बदनाम करते हैं, धोखा देते हैं, तो सजाएं भी खानी पड़ती हैं। गीत है तुम्हारे बुलाने को जी चाहता है। ओम शांति। बच्चों ने गीत सुना, गॉड फादर को ही बुलाते हैं, कृष्ण को नहीं। बाप को कहेंगे आओ फिर से कंसपुरी के बदले कृष्णपुरी बनाओ। कृष्ण को तो नहीं बुलाएंगे, कृष्णपुरी को तो स्वर्ग कहा जाता है। यह कोई भी जानते नहीं, क्योंकि कृष्ण को द्वापर में ले गए हैं। यह सब भूलें शास्त्रों से हुई है। अभी बाप यथार्थ बात समझाते हैं। वास्तव में सारी दुनिया का बड़ा गॉड फादर है। सबको उस एक गॉड को ही याद करना है। भल मनुष्य क्राइस्ट, बुद्ध अथवा देवताओं आदि को याद करते हैं। हरेक धर्म वाले अपने धर्म स्थापक को याद करते हैं। याद करना शुरू हुआ है द्वापर से। भारत में गाया हुआ भी है। दुख में सिमरण सब करें, सुख में करे न कोई। बाद में ही याद करने की रस्म पड़ती है, क्योंकि दुख है।
देखिए, जीवन में जब दुख आता है तो दुख हरने वाले को सहजता से याद किया जाता है, लेकिन सुख के समय उसे याद करें, सुख के समय अगर उसे याद करें तो दुख कभी आएगा ही नहीं। बहुत बार ऐसे ही होता है, दुख आने के बाद याद करते हैं, बल्कि सुख में याद करना चाहिए। सब ठीक ठाक है तो कोई किसी की जरूरत नहीं है, तो उसकी भी जरूरत नहीं है, उसको याद नहीं करेंगे, माना बाबा को याद नहीं करेंगे सुख में। पर अब सुख में याद करके देखिए क्या होता है, दुख कभी नहीं आएगा जीवन में। उल्टा ज्ञान है पर बहुत महत्वपूर्ण है। दुख में दुनिया याद करती है, सुख में बच्चे याद करते हैं बाप को। दुख में दुनिया भगवान को याद करती है, सुख में बच्चे बाप को याद करते हैं। अगर सुख है तो बाप याद है, बाप याद है तो सुख है। पहले पहले भारतवासियों ने याद शुरू किया, उन्हों को देखते दूसरे धर्म वाले भी अपने धर्म स्थापक को याद करने लग पड़ते हैं। बाप भी धर्म स्थापन करने वाला है, परंतु मनुष्यों ने बाप को भूल श्री कृष्ण का नाम डाल दिया है। लक्ष्मी नारायण के धर्म का उन्हें पता नहीं है। याद तो न लक्ष्मी नारायण को न कृष्ण को करना है, याद एक बाप को करना है, जो आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना कर रहे हैं। फिर जब यह भक्ति मार्ग में शिव की पूजा करने लगते हैं तो समझते हैं गीता का भगवान कृष्ण है, उनको याद करते हैं। उन्हों को देख वह भी अपने धर्म स्थापक को याद करते हैं।
यह भूल जाते हैं कि यह देवता धर्म भगवान ने स्थापन किया है। हम लिख सकते हैं कि गीता का सरमोनाइजर कृष्ण नहीं, शिव बाबा है। वह है निराकार। यह वंडरफुल बात हुई ना। किसी के पास भी शिव बाबा का परिचय नहीं है। वह स्टार है। सब जगह शिव के मंदिर है तो वह समझते हैं कि इतना बड़ा है, अखंड ज्योति तत्व है, परंतु वह तो महतत्व में रहते हैं जहाँ आत्माएं रहती हैं। आत्मा का रूप बरोबर स्टार मिसल है। परमपिता परमात्मा भी स्टार है, परंतु वह नॉलेजफुल बीज रूप होने कारण उनमें ताकत है। आत्माओं का पिता यानी बीज परमात्मा को कहेंगे। है वह निराकार। मनुष्यों को तो ocean of knowledge, ocean of love कह न सके। इसलिए समझाने वाले बच्चों में अथॉरिटी चाहिए, जिनकी बुद्धि विशाल हो। तुम सब में मुख्य है मम्मा। वंदे मातरम भी गाया हुआ है। कन्याओं द्वारा बाण मरवाए। अधर कन्या कुंवारी कन्या का राज कहा है नहीं, सिर्फ मंदिर से ही सिद्ध होता है। जगदम्बा भी बरोबर है, परंतु वे जानते नहीं कि वह कौन है। बाप कहते हैं, मैं ब्रह्मा मुख कमल द्वारा रचयिता और रचना के आदि मध्य अंत का राज बताता हूँ। ड्रामा में क्या है यह मनुष्यों की बुद्धि में आना चाहिए। यह बेहद का ड्रामा है, इसके हम एक्टर हैं, तो ड्रामा के आदि मध्य अंत का राज बुद्धि में रहना चाहिए। जिनकी बुद्धि में यह रहता है उन्हें बहुत नशा रहता है।
ड्रामा कहने में बहुत छोटा शब्द है, पर इसे समझना बहुत बड़ी बात है और सहज बात है। बड़ी भी है और सहज भी है। एक तो हम ड्रामा में फंस जाते हैं या फिर बाबा में फंस जाते हैं। जो ड्रामा में फंसते हैं उनको बाबा की याद नहीं रह सकती। जो बाबा में फंसते हैं वो ड्रामा से जैसे फ्री हो जाते हैं, माना कोई परवाह नहीं उनकी, करण करावनहार बैठा है, किसी भी बात की कोई चिंता नहीं। अच्छा हुआ तो भी बाबा है, कुछ ड्रामा में ऐसा हुआ जो दुनिया के हिसाब से विपरीत है, फिर भी बाबा है। इसलिए हम अभी तक अगर पार्ट में फंसे हुए हैं, खुद के, दूसरों के, प्रकृति के, किसी के भी पार्ट में फंसे हुए हैं, तो बाबा की याद नहीं ठहर सकती, क्योंकि हम दुनिया में भी फंसे हुए हैं। हम दुनिया में ही फंसे हुए हैं, इसके कारण बाबा की याद नहीं रह सकती। इसलिए आप अपने आप को इस ड्रामा से अलग करने का प्रयास कीजिए, माना साक्षी बनने का प्रयास कीजिए। आप बाबा की याद में अगर स्थित रहेंगे तो साक्षी होते जाएंगे, किसी के भी पार्ट से हम प्रभावित नहीं होंगे। फिर दुनिया के हिसाब से, ड्रामा के हिसाब से अच्छा हो या बुरा हो, पार्ट से प्रभावित नहीं होंगे। अगर हम पार्ट से प्रभावित हो रहे हैं तो हम फंस रहे हैं। तो प्रयास कीजिए अपने आप को बाबा में फंसाने का, मना बाबा की याद में रहने का प्रयास कीजिए जितना हो सके। बाकी दुनिया का पार्ट और आपका पार्ट बजता जाएगा, बजाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पार्ट बजता जाएगा और हमेशा ध्यान रहेगा करण करावन हार का। सारा दिन शरीर निर्वाह किया, रात को बैठ स्मृति में लाओ, यह ड्रामा कैसे चक्र लगाता है, यही मन मना भव है। परंतु माया रात को भी बैठने नहीं देती है। एक्टर्स की बुद्धि में तो ड्रामा का राज रहना चाहिए ना, परंतु है बड़ा मुश्किल, कहा न कहा फंस पड़ते हैं तो बाबा बुद्धि का ताला बंद कर देते हैं।
वास्तविक रीति से बाबा ताला बंद नहीं करते, हमारे कर्म ही बुद्धि का ताला बंद कर देते हैं। हमारे कर्म। बाबा क्यों इंटरफेयर करेगा किसी के बुद्धि का ताला बंद करने के लिए? हम अगर बाबा की याद में हैं तो बुद्धि का ताला खुलता जाएगा, और अगर बाबा की याद नहीं है तो माया उसे बंद करती जाएगी। उसका प्रमाण क्या है? अगर किसी समय आप अच्छे विचारों में चल रहे हो, बहुत अच्छे विचार खुद के लिए, दुनिया की सभी आत्माओं के लिए, प्रकृति के लिए, हर बात के लिए अच्छे विचार चल रहे हैं, दिव्य विचार चल रहे हैं, तो आप बाबा की याद में हो। लेकिन उस विचारों में कहीं तो घटौती होती है, माना निगेटिव विचार बढ़ना शुरू हो जाते हैं, तो माया की याद बढ़ रही है। यह प्रमाण है। पहले बुद्धि चलती थी, किसी भी बात के लिए सहज रीति से चलती थी, लेकिन अभी बुद्धि चलने में टाइम लगता है या चलती ही नहीं, दूसरों का एडवाइस लेना पड़ता है। माना बाबा की याद कम हो गई, और जब बाबा की याद कम होती है तो उसके ऑपोजिट माया की याद अपने आप बढ़ना शुरू हो जाती है। तो अब चेक कीजिए आपके जीवन में किसकी याद है। बहुत बड़ी मंजिल है। अच्छी पढ़ाई वाले फिर तनख्वाह भी अच्छी लेते हैं ना। यह पढ़ाई है, परंतु बाहर जाने से भूल जाते हैं, फिर अपनी मत पर चल पड़ते हैं। बाप कहते हैं, मीठे बच्चे, श्रीमत पर चलने में ही तुम्हारा कल्याण है। यह है पतित दुनिया। तीन मतें हैं, मन मत, परमत और श्रीमत। तीनों भी सहज हैं, तीनों भी सहज हैं। मन मना खुद से आने वाली, पर मना दूसरों से, श्री मना बाबा से। तो कैसे पता करें कि हम कौन सी मत पर चल रहे हैं? कैसे पता करें कि हम श्रीमत पर हैं, मनमत पर हैं या परमत पर हैं?
उसका प्रमाण है, अगर आपकी आत्मिक उन्नति हो रही है, आपके अंदर गुण और शक्तियां बढ़ रही है, आपकी मनसा वाचा कर्मणा शुद्ध हो रही है, आप सात्विक बनते जा रहे हैं, हर रूप से पवित्र बनते जा रहे हैं, हर क्षेत्र में मना श्रीमत पर चल रहे हैं। और इससे विपरीत हो रहा है, मना मनमत है या तो परमत है, मनमत या परमत है। मनमत और परमत में आप नीचे ही आएंगे, ऊपर नहीं उठ सकते आत्मिक रूप से, आत्मिक स्थिति के रूप से, गुण और शक्तियों के रूप से। इसलिए बाबा की याद में रहते हैं तो श्रीमत अपने आप पालन होती है बाबा की याद से। इसलिए अगर आप नीचे जा रहे हैं तो कहीं तो मनमत है या परमत है, तो रुकिए, चेक कीजिए और श्रीमत पर चलना शुरू कीजिए। विकार को पॉइजन कहा जाता है, जिसका सन्यासी लोग सन्यास करते हैं। यह रावण राज्य शुरू ही होता है द्वापर से। यह वेद शास्त्र आदि सब भक्ति मार्ग की सामग्री है। सर्विस के लिए बच्चों की बुद्धि चलनी चाहिए। श्रीमत पर चले तो धारणा भी हो। बच्चे जानते हैं विनाश सामने खड़ा है, सब दुखी हो, रड़ी मारेंगे, हे भगवान रहम करो। त्राही त्राही करते समय भगवान को याद करेंगे। पार्टीशन के समय कितना याद करते थे, हे भगवान रहम करो, रक्षा करो। अब रक्षा क्या करेंगे? रक्षा करने वाले को ही जानते नहीं तो रक्षा करेंगे कैसे? अभी बाप आया है, परंतु मुश्किल कोई की बुद्धि में बैठता है। बाप समझाते हैं ऐसे ऐसे सर्विस करो। बाबा कहते हैं कि बाप आया है और मुश्किल कोई की बुद्धि में बैठता है।
जिनको बाप का परिचय नहीं है उनके लिए बाप नहीं कह रहा है। जिनको बाबा का परिचय नहीं है अभी तक उनके लिए बाबा नहीं कह रहा। जिनको परिचय मिला है उनकी बुद्धि में भी मुश्किल बैठता है कि बाबा आया है। अभी भी निश्चय नहीं है कि बाबा आया है राजयोग सिखलाकर सतयुगी दुनिया लाने। पूरा विश्वास नहीं है। अभी भी अंश मात्र कहीं ना कहीं है, पता नहीं सतयुग आएगा कि नहीं आएगा, डाउट है अंदर, पता नहीं आगे क्या होगा। माना बाप को पाकर भी नहीं पाया क्योंकि उसका कभी अनुभव नहीं किया। अनुभव करने के लिए उसके साथ बैठना पड़ता है। जब तक उसके साथ नहीं बैठते, उसकी याद में नहीं बैठते, तब तक अनुभव नहीं कर सकते। और जब तक अनुभव नहीं कर सकते तब तक उसे पाएंगे नहीं, और जब तक पाएंगे नहीं तब तक निश्चय नहीं बैठेगा कि बाबा आया है। इसलिए अपने आप को चेक कीजिए कि मुझे कितना निश्चय है कि बाबा आया है। यह श्रीमत बाप की मिलती है, ऐसे बाप को पहचान नहीं सकते, यह भी कैसा वंडर है। कितनी समझने की बातें हैं। सारा दिन शिव बाबा की याद बुद्धि में रहे, यह भी उनका रथ साथी ठहराना। बाबा देखते हैं बच्चे आज बहुत अच्छे निश्चय बुद्धि हैं, कल संशय बुद्धि बन जाते हैं। माया का तूफान लगने से अवस्था गिरती है, तो बाबा इसमें क्या कर सकते हैं। तुम ज्ञान में आए, सरेंडर हुए, तो तुम ट्रस्टी ठहरे, तुम क्यों फिक्र करते हो? सरेंडर किया है, फिर सर्विस भी करनी है, तो रिटर्न में मिलेगा। अगर सरेंडर हुआ है, सर्विस नहीं करता, तो भी उनको खिलाना तो पड़े, तो उन पैसों से ही खाते खाते अपना खत्म कर लेते हैं, सर्विस करते नहीं हैं। तुम्हें सर्विस करनी है मनुष्य को हीरे जैसा बनाने की।
मुख्य बाबा की रूहानी सर्विस करनी है, जिससे मनुष्य ऊंचे बने। सर्विस नहीं करते तो जाकर दास दासी बनेंगे। जो पढ़ाई अच्छी पढ़ते हैं उनका मान भी ऊंचा होता है। जो नापास होंगे वह जाकर दास दासी बनेंगे। बाबा कहते हैं, बच्चे मुझे याद करो और वर्षा लो, बस यह मन मना भव अक्षर ही राइट है। बाबा इतने सालों से कहते हैं, सब भूल के मुझे याद करो, इसी में सारी प्राप्तियां हैं, सारे दुख के सॉल्यूशन हैं। माना सभी दुखों से छुटकारा बस बाबा की याद दिला सकती है। इतने सालों से हम सुन रहे हैं, लेकिन कितना निश्चय किया है कि सच में बाबा की याद में हम दुखों से मुक्त हो सकते हैं, इस पर निश्चय कितना है। अगर यही ज्ञान कोई लाख रुपए देकर आपको पढ़ाता है, सुनाता है, तो आप तुरंत उस दिन अप्लाई करना शुरू करेंगे, उसी दिन से। माना उस लाख रुपए लेने वाले पर जितना ट्रस्ट है उतना बाप पर भी नहीं है। उसको पैसे दिए हैं तो निश्चय है ये काम करेगी ये विधि, पर जिसने बताया है कि कितने भी दुख हो, तूफान हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, बस मुझे याद करो, सबसे छूट जाओगे, तो कितना निश्चय है। हमारा ऐसा कौन सा दिन है जिस दिन में हमने बाबा को कम से कम एक घंटा निश्चय से याद किया है? हमारे जीवन का कौन सा दिन है, चेक कीजिए। अगर नहीं है तो फिर हम कर क्या रहे हैं ज्ञान में? ना ज्ञान देने वाले पर भी इतना निश्चय नहीं है तो ज्ञान काम में नहीं आएगा। पहले निश्चय पक्का करना पड़ेगा कि ज्ञान देने वाला कौन है। ज्ञान देने वाले पर निश्चय पैदा हो जाए तो कार्य अपने आप सिद्ध हो जाता है, प्राप्तियां अपने आप मिल जाती हैं।
आज जो पैसे ले रहे उन पर निश्चय है और बाबा पर निश्चय नहीं। इतने साल से चल रहे हैं। तो चेक कीजिए अपने निश्चय को। ओशन ऑफ नॉलेज कहते हैं कि मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। ऐसे कृष्ण कह न सके। बाप ही कहते हैं, मामेकम याद करो और भविष्य राज्य पद को याद करो। यह राजयोग है ना, इससे प्रवृत्ति मार्ग सिद्ध होता है। यह तुम ही समझा सकते हो। तुम्हारे में भी जो सर्विसेबल तीखे हैं उन्हों को बुलाया जाता है, समझा जाता है यह होशियार हैंड है। बच्चों को योग युक्त बनना है। श्रीमत पर अगर नहीं चलते तो नाम बदनाम करते हैं, धोखा देते हैं, तो फिर सजाएं खानी पड़ती हैं। ट्रिब्यूनल भी बैठती है ना। अच्छा, मीठे मीठे सिकलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को पदम गुणा पदम की भी पदम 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 गुणा याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। अच्छा, ओम शांति। रात्रि क्लास। बच्चों को पहले पहले समझानी देनी है बाप की। बेहद का बाप ही हमको पढ़ाते हैं। गीता पढ़ने वाले कृष्ण को भगवान कहते हैं। उन्हें समझाना है कि भगवान तो निराकार को कहा जाता है, देहधारी तो बहुत है, बिगर देह है ही एक, वह है ऊंचे से ऊंचा शिव बाबा। यह अच्छी रीत बुद्धि में बिठाओ। बेहद के बाप से बेहद का वर्षा मिलता है, वही ऊंचते ऊंच निराकार परम पिता परमात्मा है। वह है बेहद का बाप और यह है हद का बाप।
और कोई इक्कीस जन्मों का वर्षा नहीं देते हैं। ऐसा भी कोई बाप नहीं जिससे अमर पद मिले। अमर लोक है सतयुग, यह है मृत्युलोक। तो बाप का परिचय देने से समझेंगे बाप से वर्षा मिलता है, जिसको दैवी स्वराज्य कहा जाता है। वह बाप ही देते हैं, वही पतित पावन गाया जाता है। वह कहते हैं, अपने को आत्मा समझ मुझ बाप को याद करो तो पाप कट जाएंगे। अपने को आत्मा समझ मुझ बाप को याद करो तो पाप कट जाएंगे। देह समझ कर याद करेंगे तो पाप नहीं कटेंगे, क्योंकि पाप देह के नहीं है, पाप आत्मा ने किए हैं, आत्मा से हुए हैं, आत्मा के हैं। इसलिए जिसके हैं उसको सामने रखकर बाबा को याद करना है, मना आत्मा समझकर बाबा को याद करना है। योग मना आत्मा और परमात्मा का मिलन। ऐसा एक मिनट एक घंटा दिन का जिसमें आत्मा समझ के हम बाबा को याद करते हैं। चेक कीजिए है या नहीं हमारे जीवन में एक दिन में एक मिनट या एक घंटा कम से कम। अगर आत्मा समझ के याद नहीं करते तो भक्ति कर रहे हैं अभी भी। कल ही सुना कि आत्मा का पाठ पक्का होना जरूरी है, उसके बिना आगे कुछ नहीं कर सकते। आत्मा के पाठ के बिना आगे कुछ नहीं कर सकते। याद भी कर रहे हैं टाइटल लेकर, मैं फलाना या फलानी हूं, तो याद योग नहीं है। सब भूल जाओ अपने टाइटल, आज है कल छीने जाएंगे सारे टाइटल। दुनिया छीनेगी, प्रकृति छीनेगी, नहीं तो ड्रामा छीन लेगा। लेकिन जितने टाइटल मिले हैं सब जाने वाले हैं। तो सारे टाइटलों को निकाल कर बाबा को याद करना है, तब कहेंगे आत्मा और परमात्मा का मिलन, तब कहेंगे सच्चा राजयोग, नहीं तो देह का हठ योग। इसलिए आत्मा समझकर ही बाबा को याद करना यही योग है, बाकी सारी भक्ति या हठ है।
पतित से पावन बन, पावन दुनिया में चलने लायक बन सकते हो। कल्प कल्प बाप कहते हैं, मामेकम याद करो। याद की यात्रा से ही पवित्र बनना है। अभी पावन दुनिया आ रही है, पतित दुनिया विनाश होनी है। पहले पहले बाप का परिचय दे पक्का कराना है। जब पक्का बाप को समझ जाए तब बाप से वर्षा मिले। पावन दुनिया की आश सबको है। सतयुग में जाना, गोल्डन एज में जाना सभी चाहते हैं, लेकिन क्या उस दुनिया के लिए हम पात्र हैं? चेक कीजिए, क्या उस दुनिया के लिए पात्र हैं? आज कलयुग में भी ऐसे ऐसे महल हैं, मना लोगों के पैलेस हैं कि जहां रहने का ढंग अलग है, चाल चलन व्यवहार अलग तरीके से किया जाता है, खाना भी खाया जाता है तो अलग तरीके से बैठकर खाने की एक रीत है उनकी। मना आज कलयुग में भी ऐसे पैलेसेस में भी एक रीत से चलते हैं। सतयुग की रीत तो बहुत डिवाइन है। अपने आप को चेक कीजिए, आपको उठाकर अगर अभी सतयुग में रखा जाए, सतयुग आया है, तो क्या आप वहां सतयुग की रीति से चल पाएंगे? क्या उतने गुण आपके अंदर आए हैं? अगर नहीं आए हैं तो अभी तक हम सतयुग के लिए पात्र नहीं हैं। बस हम मांग रहे हैं, आश लगाकर बैठे हैं, संकल्प उठा रहे हैं कि सतयुग आ रहा है, वो तो आएगा समय पर, लेकिन हम पात्र नहीं बनेंगे तो वह एंट्री नहीं मिल सकती आपको। आज भी दुनिया में ऐसी जगह है जहां अगर आपको तौर तरीके आते हैं उस जगहों के, तो ही आपको एंट्री दी जाती है वहां पर। मना वहां की चाल ढाल रहन सहन आपको आता है तो ही आपको उस जगह में एंट्री मिलेगी आने जाने के लिए, वरना नहीं मिल सकती। तो सतयुग की तो चाल ढाल बहुत अलग है। तो क्या वो गुण और शक्तियां मेरे अंदर हैं? वो देवताई अस्तित्व मेरे अंदर पैदा हुआ है? चेक कीजिए। वर्षा तो मिल रहा है, लेकिन क्या वर्षे को संभालने के लायक हैं हम? माना पात्र बने हैं या नहीं बने हैं? अच्छे गुण, अच्छी धारणाएं हमारे अंदर आई है क्या? कम से कम मुख में मिठास आई है क्या? सतयुगी देवताओं की तरह हमारी वाणी बनी है क्या?
या अभी भी कलयुगी मनुष्यों की तरह ही है? चेक कीजिए। इसमें माया भुलाती बहुत है। तुम कोशिश करते हो बाबा को याद करने की, फिर भूल जाते हो। शिव बाबा को याद करने से ही पाप कटेंगे। वह बाबा इनके द्वारा बताते हैं, बच्चे मुझे याद करो। और कोई उपाय नहीं है, और कोई भी उपाय नहीं है। कुछ भी कीजिए, बाबा की याद के बिना उपाय ही नहीं है। सब टेम्पररी है। कुछ समय के लिए आपको रिलीफ मिलेगा, बाद में जैसे थे। इसलिए एक ही उपाय है, बाबा की याद। फिर भी धंधे आदि में भूल जाते हैं। यह भूलना नहीं चाहिए, यही मेहनत की बात है। बाप को याद करते करते कर्मातीत अवस्था तक पहुंचना है। कर्मातीत अवस्था वाले को कहा जाता है फरिश्ता। तो यह पक्का याद करो, कैसे किसको समझाएं। पक्का निश्चय भी हो कि हम भाइयों को यानी आत्माओं को समझाते हैं। सबको बाप का पैगाम देना है। जब भी आप किसी को समझाते हैं, बाबा कहते हैं भाइयों को समझा रहे हैं, आत्माओं को समझा रहे हैं, इस याद में रहे, न कि आपकी प्रजा को समझा रहे। राजा बनने का शौक तो हर किसी को है, राजा बनने का शौक हर किसी को है, पर आप राजा हो तो किसी को भी आप प्रजा का टाइटल नहीं लगा सकते। कल ऐसा ना हो कि आप जिसे प्रजा समझते हैं उनके आप जाकर दास दासी बनो। माना किसी भी आत्मा को अभी आप प्रजा या राजा का टाइटल नहीं लगा सकते और आप खुद भी नहीं ले सकते। किसी भी आत्मा को प्रजा या राजा का टाइटल लगाना भी पाप है कि ये प्रजा है, हम राजा हैं, या वो राजा है, हम प्रजा हैं। दोनों तरफ से गलत है।
इसलिए बस बाप का पैगाम देना है आत्माओं को, आत्मा समझ के, भाई समझ के, बाकी और कुछ नहीं। कई कहते हैं, बाबा पास चलो, दीदार करूं, परंतु इसमें दीदार आदि की तो बात ही नहीं है। भगवान आकर सिखलाते हैं और मुख से कहते हैं, तुम मुझ अपने निराकार बाप को याद करो। याद करने से सब पाप कट जाते हैं। अभी तक अगर सारी लाइन हम मुरलियों से निकालें कि बच्चे मुझे याद करो, तो कितने ग्रंथ बन जाएंगे। मना बाबा ने कितनी बार कहा है, ऐसे भी नहीं कि एक ही बार कहा कि बच्चे एक ही उपाय है, मुझे याद करो आत्मा समझ के, बाकी और कोई उपाय नहीं। हर रोज हर मुरली में बाबा कितनी बार कहता है कि बच्चे मुझे याद करो। कम से कम जितनी बार बाबा ने कहा है मुरली में, मना आज की मुरली में अगर बाबा ने दस बार कहा है कि बच्चे मुझे याद करो, तो क्या दस बार कम से कम याद किया है उसको दिन भर में? चेक कीजिए। अगर उसने दस बार कहा है आज के मुरली में कि बच्चे मुझे याद करो, तो दस बार भी याद करते हैं तो भी उसकी श्रीमत पालन कर रहे हैं, ये सिद्ध हो जाता है। नहीं तो वो तो कह रहा है कि बस मुझे याद करो और मैं किसी और को याद करता जा रहा हूं, अपने आप को, प्रकृति को, आत्माओं को, परिस्थितियों को। तो चेक कीजिए कि कम से कम बाबा ने जितनी बार कहा है उतनी बार तो याद कर सके दिन भर में। कहा भी धंधे आदि में बैठे घड़ी घड़ी बाप को याद करना है। बाप ने हुक्म दिया है मुझे याद करो। निरंतर याद करने वाले ही विन करेंगे, याद नहीं करेंगे तो मार्क्स कम हो जाएंगे। यह पढ़ाई है ही मनुष्य से देवता बनने की, जो एक बाप ही पढ़ाते हैं। तुम्हें चक्रवर्ती राजा बनना है तो चौरासी जन्मों को यानी चक्र को भी याद करना है। कर्मातीत अवस्था तक पहुंचने के लिए मेहनत करनी है, वह अंत में होनी है।
अंत कोई भी समय आ सकती है, इसलिए पुरुषार्थ लगातार करना है। इसमें भी डबल अर्थ है। कैसे? बाबा कहते हैं कर्मातीत अवस्था तक पहुंचने के लिए मेहनत करनी है, लेकिन बाबा ही कहता है मेहनत अंत में होगी। अगर बाबा कहता है कि मेहनत अंत में होगी, मना जब मेहनत स्टार्ट हो जाएगी तो अंत नजदीक आना शुरू हो जाएगा। पुरुषार्थ की रफ्तार जैसे बढ़ती जाएगी वैसे सतयुग पास आना शुरू हो जाएगा, कर्मातीत अवस्था बनना शुरू हो जाएगी। नित्य तुम्हारा पुरुषार्थ चलता रहे। लौकिक बाप तुम्हें ऐसे नहीं कहेंगे कि देह के सभी संबंध छोड़ अपने को आत्मा समझो, शरीर का भान छोड़ मुझे याद करो तो पाप कटेंगे। यह तो बेहद का बाप ही कहते हैं, बच्चे मुझ एक की याद में रहो तो सब पाप कट जाएंगे, तुम सतो प्रधान बन जाएंगे। यह धंधा तो खुशी से करना चाहिए ना। भोजन खाते समय भी बाप को याद करना है। याद में रहने का गुप्त अभ्यास तुम बच्चों का चलता रहे तो अच्छा है, तुम्हारा ही कल्याण है। अपने को देखना है, बाबा को कितना समय याद करता हूँ। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति याद, प्यार और गुड नाइट। ओम शांति। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को पदम गुणा पदम की भी पदम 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 गुणा याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। अच्छा, ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, एक नंबर, मनुष्यों को हीरे जैसा बनाने की रूहानी सर्विस करनी है। कभी भी संशय बुद्धि बन पढ़ाई को नहीं छोड़ना है, ट्रस्टी होकर रहना है। बाबा तो कहते हैं मनुष्यों को हीरे जैसा बनाओ, लेकिन हीरे को हीरा ही हीरे जैसा बना सकता है। पत्थर।
पत्थर हीरे जैसा किसी को नहीं बना सकता, ये हीरा नहीं बना सकता। वैसे तो हीरा भी एक पत्थर ही है, लेकिन वो तप चुका है अग्नि में, इसलिए उसका रूपांतरण हीरे में हुआ है। पर मनुष्यों को हीरा बनाने के लिए मुख और मन से और कर्मों से ज्ञान रतन निकलने चाहिए, तब हीरा बना सकते हैं। मन भी, तन भी और वाचा, मना मनसा वाचा कर्मणा, शुद्धता पवित्रता, तीन में मनसा वाचा कर्मणा, तीन में कोई एक की भी कमी है तो आप किसी को हीरा नहीं बना सकते। मनसा वाचा ठीक है, कर्म ठीक नहीं, फिर भी पॉसिबल नहीं। वाचा कर्म ठीक है, मनसा ठीक नहीं, फिर भी पॉसिबल नहीं। इनमें से एक भी कमी है, फिर भी मनुष्यों को हीरे जैसा नहीं बना सकते। तो चेक कीजिए, मनसा वाचा कर्मणा कितने बाप समान बने हैं। दो नंबर, शरीर निर्वाह अर्थ कर्म करते भी बाप को याद करना है। श्रीमत में अपना कल्याण समझ चलते रहना है, अपनी मत नहीं चलानी है। वरदान है सर्व प्रति शुभ कल्याण की भावना रख परिवर्तन करने वाले बेहद सेवाधारी भव। मेजॉरिटी बच्चे बाप दादा के आगे अपनी यह आश रखते हैं कि हमारा फलाना संबंधी बदल जाए, घर वाले साथी बन जाए, लेकिन सिर्फ उन आत्माओं को अपना समझ यह आश रखते हो तो हद की दीवार के कारण आपकी शुभ कल्याण की भावना उन आत्माओं तक पहुंचती नहीं। बेहद के सेवाधारी सर्वप्रति आत्मिक भाव व बेहद की आत्मिक दृष्टि भाई भाई के संबंध की वृत्ति से शुभ भावना रखते हैं तो उसका फल अवश्य प्राप्त होता है। यही मनसा सेवा की यथार्थ विधि है।
सार रूप में अगर दुनिया के किसी भी आत्मा के प्रति या प्रकृति के प्रति या ड्रामा के किसी सीन के प्रति अंश मात्र भी अपवित्रता है, अशुद्धता है, तो हम अपने आप को ब्राह्मण या विश्व कल्याणकारी नहीं कहला सकते। ये सार है। फिर आप अपने को चेक कीजिए इस सार में। स्लोगन है, ज्ञान रूपी बाणों को बुद्धि रूपी तरकश में भरकर माया को ललकारने वाले ही महावीर योद्धे हैं। अच्छा, ओम शांति। मातेश्वरी जी के मधुर महावाक्य, मन के अशांति का कारण है कर्म बंधन और शांति का आधार है कर्मातीत। वास्तव में हरेक मनुष्य की यह चाहना अवश्य रहती है कि हमको मन की शांति प्राप्त हो जावे, इसलिए अनेक प्रयत्न करते आए हैं, मगर मन को शांति अब तक प्राप्त नहीं हुई। इसका यथार्थ कारण क्या है? अब पहले तो यह सोच चलना जरूरी है कि मन के अशांति की पहली जड़ क्या है। मन की अशांति का मुख्य कारण है कर्म बंधन में फंसना। जब तक मनुष्य इन पांच विकारों के कर्म बंधन से नहीं छूटे हैं, तब तक मनुष्य अशांति से छूट नहीं सकते। जब कर्म बंधन टूट जाता है, तब मन की शांति अर्थात जीवन मुक्ति को प्राप्त कर सकते हैं। अब सोच करना है, यह कर्म बंधन टूटे कैसे और उसे छुटकारा देने वाला कौन है? यह तो हम जानते हैं, कोई भी मनुष्य आत्मा किसी भी मनुष्य आत्मा को छुटकारा दे नहीं सकती। यह कर्म बंधन का हिसाब किताब तोड़ने वाला सिर्फ एक परमात्मा है। वही आकर इस ज्ञान योग बल से कर्म बंधन से छुड़ाते हैं। इसलिए ही परमात्मा को सुखदाता कहा जाता है।
जब तक पहले यह ज्ञान नहीं है कि मैं आत्मा हूँ, असल में मैं किसकी संतान हूँ, मेरा असली गुण क्या है, जब यह बुद्धि में आ जाए तब ही कर्म बंधन टूटे। अब यह नॉलेज हमें परमात्मा द्वारा ही प्राप्त होती है। गोया परमात्मा द्वारा ही कर्म बंधन टूटते हैं। अच्छा, ओम शांति। मेरा बाबा, मीठा बाबा, प्यारा बाबा, पदम गुणा पदम गुणा पदम गुणा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा। अच्छा, ओम शांति।